Good evening friends, welcome back to my channel. दोस्तों माफ़ी चाहूँगा आज मैं जल्दी वीडियो नहीं बना पाया। तो आज मैं जो है आपके सामान्य ज्ञान के प्रश्न लेकर आया हूँ जो आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में आ चुके हैं। तो डिमांड उठी थी कि आप Economics के कुछ क्वेश्चन करवाइए जो आपके HPSSC आजकल बार बार पूछ रहा है और ये आते नहीं है किसी को भी, ठीक है। तो HPSSC का एक फेवरेट टॉपिक बन चुका है Economics. Economics में से वो बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछने लग गया है अब किसी भी एग्ज़ाम में, चाहे वो TGT का एग्ज़ाम हो, चाहे वो PGT का एग्ज़ाम हो, चाहे वो कोई भी एग्ज़ाम हो। तो ये जो क्वेश्चंस है वो उन सभी के लिए इम्पोर्टेंट है जो आपका TGT का एग्ज़ाम दे रहे हैं, ठीक है। साथ साथ HPSSC के अंतर्गत अंतर्गत जो है कोई भी एग्ज़ाम दे रहे हैं। तो प्लीज़ वीडियो को अच्छे से देखिएगा, पूरा का पूरा देखिएगा, सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा, समझने की कोशिश कीजिएगा और एक एक क्वेश्चन का आंसर जो है मुझे कमेंट सेक्शन में लिखेगा। आप टेन में से मुझे मार्क्स बताइएगा कितने मार्क्स आपके बने हैं, ठीक है। और मैंने आपको ब्लू वाइट रोल का फॉर्मूला पूछा था, ब्लू वाइट रोल का नाम क्या होता है? तो ब्लू वाइट रोल होता है copper sulphate solution, C U S O four dot five H two O उसका फॉर्मूला होता है। फाइव हाइड्रेटेड मॉलिक्यूल्स में वो डिजॉल्व होता है कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन, ये चीज़ याद रखनी है। तो आज के क्वेश्चंस में भी, भी मैं आपसे कुछ पूछूंगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखेगा। तो चलते हैं दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। फर्स्ट क्वेश्चन है, who wrote poverty and un British rule in India. ये एक किताब है poverty and un British rule in India, इसको किसने लिखा है? तो देखिए पॉवर्टी एंड अनब्रिटिश रूल में सबसे पहले नेशनल इनकम के ऊपर चर्चा की गई थी, ठीक है। नेशनल इनकम के ऊपर चर्चा की थी, जो आपकी 1876 में फर्स्ट नेशनल इनकम काउंट हुई थी तो वो बीस रुपये आई थी, ठीक है। वो किस किताब में लिखा गया था कि बीस रुपये जो है उस समय जो है लोगों की नेशनल इनकम थी। 1876 में जो है पहली नेशनल इनकम की गणना की गई थी, ये याद रखना है। तो ये जो un British poverty and un British rule and in India किताब थी वो आपके दादा भाई नौरोजी ने लिखी थी। इसके तहत आपके जो उस समय की जो आय थी प्रति व्यक्ति आय वो बीस रुपये प्रति माह थी, ठीक है। ये चीज़ याद रखनी है। आपकी जो नेशनल इनकम है वो कौन कैलकुलेट करता है? जो नेशनल इनकम है वो आपकी कैलकुलेट करता है एनएसएसओ, ठीक है। इसको एक बार चेक कीजिएगा, मेरे को आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि क्या ये सही है क्या नहीं है। तो देखिए नेशनल इनकम के बारे में बताना है कि कौन कैलकुलेट करता है, ये मैंने आपसे क्वेश्चन जो है पूछा है, आपको इसका आंसर देना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what type of goods are that in which income increase and demand decrease. Goods बताने हैं आपको कि किस तरह के गुड्स हैं जिसमें इनकम तो इंक्रीज हो रही है और जो डिमांड है वो डिक्रीज हो रही है। तो यहाँ पर चार तरह के गुड्स है, बहुत सारे गुड्स है वैसे तो, बट मेनली हम चार तरह के पढ़ेंगे अभी, ठीक है। तो इंफीरियर गुड्स के बारे में जानते हैं पहले, पहले सब्सटीट्यूट गुड्स के बारे में जानते हैं। सब्सटीट्यूट गुड्स क्या होता है? सब्सटीट्यूट यानी कि किसी के स्थान पर जिनका यूज़ किसी दूसरे की जगह पर किया जा सकता है। जैसे अगर पेप्सी है, पेप्सी अगर बाज़ार से चली भी जाए, कंपनी बंद भी आ जाए, लेकिन उसके अलावा जो है मैंगो जूस वहाँ पर ऐड हो जाएगा। ठीक है, तो पेप्सी की जगह अगर मैंगो जूस आ जाए तो वो सब्सटीट्यूटरी गुड्स होता है, तो ये ऑप्शन इसका राइट नहीं है। ठीक है, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स कौन से होता है? कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स यानी कि किसी चीज़ में यूज़ होने वाले गुड्स जिनका यूज़ एक साथ ही किया जा सकता है। जैसे कार में पेट्रोल होता है, कार में अगर पेट्रोल, कार में पेट्रोल ही डलता है तो वो एक कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स है। यानी कि पेन के लिए इंक ही चाहिए तो वो एक कॉम्प्लीमेंट्री गुड है। टीवी के लिए केबल चाहिए तो आपको वो कॉम्प्लीमेंट्री गुड है, तो ये भी नहीं है इसका आंसर। नॉर्मल गुड्स कौन से होता है? जिसमें इनकम इंक्रीज़ होती है, डिमांड इंक्रीज़ होती है। ठीक है, इनकम भी इंक्रीज, डिमांड भी इंक्रीज। जितने भी नेशनल प्रोडक्ट्स होते हैं, जैसे आपका डेली यूज़ के प्रोडक्ट्स हैं, आपके साबुन हो गया, ठीक है, तो वो नॉर्मल गुड्स के अंदर आते हैं। और इन्फीरियर गुड्स में क्या है, जितनी इनकम इंक्रीज़ हो रही है उतनी डिमांड डिक्रीज़ हो रही है। जितने भी चाइनीज़ प्रोडक्ट होते हैं उनकी इनकम तो इंक्रीज़ होती है लेकिन डिमांड डिक्रीज़ होती है, तो ए ऑप्शन इसका राइट आंसर है। ठीक है, ये चीज़ याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Which policy is controlled by RBI to control flow of money. इनमें से कौन सी पॉलिसी है जिसको आरबीआई कंट्रोल करता है मनी को, मनी के फ्लो को रोकने के लिए? तो देखिए जो आरबीआई कंट्रोल करता है वो मॉनेटरी पॉलिसी कंट्रोल करता है। मॉनेटरी पॉलिसी के कुछ टूल्स होते हैं, जैसे बैंक रेट हो गया आपका, सीआरआर हो गया, एसएलआर हो गया, रेपो रेट हो गया, रिवर्स रेपो रेट हो गया। ठीक है, ये सारे के सारे टूल्स जो है वो आरबीआई कंट्रोल करता है अंडर the monetary policy. इससे जो है बाजार में नियंत्रण रहता है मनी का। ठीक है, इसी से जो है इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन, महंगाई और महंगाई में कमी आती है। ठीक है, इससे ही वो कंट्रोल किया जाता है। तो मॉनेटरी पॉलिसी जो है आरबीआई है कंट्रोल करती है मनी के फ्लो को रोकने के लिए। फिस्कल पॉलिसी जो है आपकी वो कौन कंट्रोल करता है? वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कंट्रोल करता है आपका। ठीक है, जितने भी आपके टैक्सेस आते हैं वो इसके अंतर्गत आते हैं। ठीक है, और जो इसमें ऑडिट होता है वो थ्री मंथ्स का होता है। जो मॉनेटरी पॉलिसी होती है इसमें ये इंटरेस्ट रेट से रिलेटेड है। ठीक है, इंटरेस्ट रेट से रिलेटेड है। आप लोन लोगे तो उस पर आपको इंटरेस्ट मिलता है। ठीक है, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है कि वो कौन, कौन कंट्रोल करता है, आरबीआई कंट्रोल करता है। जो जितना भी बैंकों का पैसा होता है वह आपका आरबीआई कंट्रोल करता है। ठीक है, तो ये चीज़ याद रखनी है आपको। तो कि किस पॉलिसी को, को आरबीआई कंट्रोल करता है, मॉनेटरी पॉलिसी को। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। ठीक है, आरबीआई की बात करें थोड़ा सा, आरबीआई जो है आपका, उसकी स्थापना कब हुई थी? उसकी स्थापना हुई थी 1935 में, 1 अप्रैल 1935 में। ठीक है, उसका जो मुख्यालय था उस समय कलकत्ता था। क्या था? कलकत्ता था। लेकिन उन्नीस सौ सैंतीस में इसका मुख्यालय जो है आरबीआई का कलकत्ता से शिफ्ट किया गया मुंबई में। कहाँ किया गया? मुंबई में। ठीक है, ये चीज़ याद रखनी है आपको। और उसी तरह से आप याद रखें, इसमें चार, एक गवर्नर होता है, फोर डिप्टी गवर्नर्स होते हैं। अभी हाल ही में तीन ही हैं, नाम लूँगा मैं। एक बीपी कानूगो है, ठीक है, दूसरे आपके एम के जैन हैं, तीसरे आपके अ, अ, विरल आचार्य में भी विरल आचार्य, ठीक है, विरल आचार्य हैं। और जिन्होंने रेजिग्नेशन दिया है वो है आपके एन एस विश्वनाथन। ठीक है, तो ये अभी तीन जो हैं अभी डिप्टी गवर्नर है, चौथे की जो है इलेक्शंस हो रहे हैं उसको नॉमिनेट किया जाएगा जल्द से जल्द। तो ये चीज़ याद रखनी है। तो आपके लोकल बोर्ड जितने भी आपके लोकल बोर्ड्स के मेंबर होते हैं वो चार होते हैं। डिप्टी गवर्नर्स के जो होते हैं वो चार होते हैं। फाइनेंस मिनिस्ट्री से मॉनेटरी पॉलिसी में दो मेंबर्स आते हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से टेन मेंबर्स आते हैं। टोटल जो सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होती है उसमें इक्कीस मेंबर्स होते हैं। आरबीआई के बोर्ड में टोटल ट्वेंटी वन मेंबर्स होते हैं। ये चीज़ याद रखनी है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस लिखे गए हैं जीके से रिलेटेड है, वो आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे क्योंकि ये एग्जाम में पिछले एग्जाम में आ चुके हैं। ठीक है, ओल्डेस्ट जॉइंट स्टॉक बैंक, जो आपका सबसे पुराना स्टॉक बैंक था वो था आपका इलाहाबाद बैंक। इसकी एस्टेब्लिशमेंट हुई थी 1865 में। फिर आपका first national Punjab national bank जो था वो लाहौर में खोला गया था और उसको इंडियंस जो है मैनेज करते हैं। वो कब खोला गया था? 1894 में। रॉयल कमीशन ने जो डिमांड की थी वो की थी आरबीआई को सेटअप करने की under the act RBI act 1934। ठीक है, जो रॉयल कमीशन था उन्होंने कहा था कि आरबीआई की सेटलमेंट होनी चाहिए अंडर द एक्ट 1934। और आरबीआई कब खुला था? 1935 में, इसी कमीशन के अंतर्गत। Central bank of India owned by India in, जो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया है उसको इंडिया ने कब खरीदा? उसको खरीदा इंडिया ने 1911 में। जो न्यू बैंक ऑफ इंडिया था वो पंजाब नेशनल बैंक से कब मर्ज किया गया? पंजाब नेशनल बैंक में कब मर्ज किया गया? वो आपका 1993 में किया गया। जो फर्स्ट फेज़ था नेशनलाइजेशन करने का बैंक का वो कब हुआ था स्टार्ट? वो हुआ था आपका 19 जुलाई 1969 को। ठीक है, और अगर आपसे कोई पूछे कि सेकंड फेज़ कब हुआ था नेशनलाइजेशन करने का बैंक को, ठीक है, तो वो आपका अप्रैल 1980 में हुआ था।
फर्स्ट फेज़ में 14 बैंक्स नेशनलाइज किए गए थे, सेकंड फेज़ में 6 बैंक्स नेशनलाइज किए गए थे। तो ये क्वेश्चंस जो थे आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में आ चुके हैं, तो ये आपको काफ़ी जो है पूछे जाते हैं। जितने भी क्वेश्चंस हैं मैं आपको Economics से रिलेटेड करा रहा हूँ और आपको कहीं ना कहीं ये एग्ज़ाम में आ, आ चुके हैं, तो इसको स्क्रीनशॉट लेकर समझ के अच्छे से कीजिएगा, ठीक है। When RBI increase the rate of interest to decrease the inflation the term is. जब आरबीआई जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ा देता है इन्फ्लेशन को कम करने के लिए, तो उस टर्म को क्या बोलेंगे, उसके लिए कौन सी टर्म यूज़ होती है। देखिए यहाँ पर काफ़ी सारी टर्म है, एक एक करके मैं बता देता हूँ कि कौन सी टर्म क्या है। तो एमएसपी जो होता है वो मिनिमम सपोर्ट प्राइस होता है। क्या होता है? Minimum support price. इसके तहत क्या होता है कि सरकार द्वारा किसानों की फसलों के लिए रखा गया मूल्य होता है ये, ठीक है। सरकार द्वारा एक किसानों की फसलों के लिए रखा गया मूल्य होता है ये, तो ये एमएसपी के अंतर्गत आता है। कैश क्रेडिट डिक्रीज का मतलब क्या है? कैश क्रेडिट डिक्रीज का मतलब है कि अगर आरबीआई सीआरआर बढ़ा देता है, यानी कि कैश रिजर्व रेशो बढ़ा देता है, तो कमर्शियल बैंक के पास कैश क्रेडिट में क्या होगा, तो वो कैश क्रेडिट होगा, ठीक है। डियर मनी में क्या होता है? डियर मनी में होता है आपका कि जब आरबीआई इन्फ्लेशन घटाने के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ा देता है तो उसको क्या बोलते हैं? डियर मनी। तो ऑप्शन बी तो इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। चीप मनी में क्या होगा? जिसमें आपको लो इंटरेस्ट रेट दिया जाएगा, ठीक है, लो इंटरेस्ट रेट दिया जाएगा चीप मनी में, ये चीज़ याद रखनी है। तो डियर मनी इसका बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है, डियर मनी। इसमें क्या होता है कि इन्फ्लेशन जब बढ़ती है तो उसको कम करने के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट डिक्रीज़ कर दिया जाता है। आपने देखा ही होगा कि आर्थिक मंदी चली हुई है तो उस तरह उस दौरान जो है आपकी रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट काफ़ी कम हो चुकी है, ठीक है। जब वो रेपो रेट कम हो जाती है तो यानी कि रेट ऑफ इंटरेस्ट कम हो चुका है, ठीक है, ये चीज़ याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हु प्रिपेयर्स बजट। बजट को कौन प्रिपेयर करता है ये बताना है आपको। ठीक है, बजट जो है आपका अंडर आर्टिकल 112 के तहत आता है, ठीक है। और बजट क्या होता है? सरकार की जो एक साल की कमाई होती है और एक साल के जो खर्चे होते हैं वो आपके बजट होते हैं। और जो बजट शब्द था वो सबसे पहले किसने दिया था? सर जेम्स विल्सन ने। किसने दिया था? सर जेम्स विल्सन ने, ठीक है। और जो बजट होता है वो आपके फाइनेंस मिनिस्टर जो हैं रिप्रेजेंट करते हैं। और किसके रिकमेंडेशन पर? प्रेसिडेंट के रिकमेंडेशन पर। और ये चीज़ याद रखनी है, जो स्वतंत्र भारत था उसमें पहली बार बजट पेश कब किया गया था? उसमें पहली बार बजट पेश किया गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को। ठीक है, 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को। और सबसे अधिक बार बजट बजट पेश किया गया था मोरारजी देसाई द्वारा, 10 बार बजट उन्होंने पेश किया गया पेश किया था। ठीक है, तो देखिए जो बजट होता है वो कौन प्रिपेयर करता है? तो देखिए वो जो बजट होता है वो आपका department of economic affairs prepare करता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अब बजट भी दो तरह के हैं, एक रिवेन्यू बजट है, एक एक्सपेंडिचर बजट है। ठीक है, कि एक्सपेंड करना कहाँ है। रिवेन्यू कैसे होगा? टैक्सेस से या फिर नॉन टैक्सेस से। ठीक है, टैक्सेस में भी दो चीज़ें आ गई, एक डायरेक्ट टैक्स और एक इनडायरेक्ट टैक्स टैक्स। ठीक है, ये चीज़ याद रखनी है। और एक्सपेंडिचर में प्लान्ड हो गए और एक अनप्लान्ड, अभी इसके बारे में हम चर्चा करेंगे आगे। तो ये देखिए रिवेन्यू और एक्सपेंडिचर दो तरह के बजट हैं। रिवेन्यू में आप कमाएंगे कहाँ से और एक्सपेंडिचर में आप एक्सपेंड कहाँ करेंगे। रिवेन्यू में आप टैक्सेस और नॉन टैक्सेस यूज़ करते हैं, ठीक है, और एक्सपेंडिचर में प्लान्ड या फिर अनप्लान्ड एक्सपेंडिचर यूज़ करते हैं। तो ये थे क्वेश्चंस। देखिए यहाँ पर सिक्स्थ क्वेश्चन है, is property tax direct और इनडायरेक्ट टैक्स? देखिए जो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स है वो आपके रिवेन्यू है, ठीक है, रिवेन्यू है, रिवेन्यू टैक्सेस है, ठीक है। तो डायरेक्ट जो टैक्स है वो आपका हमेशा central board of direct tax collect करता है। जो इनडायरेक्ट टैक्स है वो आपका central board of indirect tax collect करता है, सीबीआईटी। ठीक है, ये चीज़ याद रखनी है। अब यहाँ पर जो डायरेक्ट टैक्स है उसके बारे में जान लेते हैं कि डायरेक्ट टैक्स कौन कौन से हैं। जितने भी इनकम टैक्स हैं, जिनके भी जितने भी कॉरपोरेट टैक्स हैं, जिन जितने भी गिफ्ट टैक्स हैं, जितने भी प्रॉपर्टी टैक्स हैं, ये सब आपके डायरेक्ट टैक्स में आएंगे। ठीक है, और जैसे वेल्थ टैक्स होगा किसी का, उसी तरह से टोल टैक्स होगा किसी का, उसी तरह से सिन टैक्स होगा किसी का। ठीक है, जो आपका इलीगल टैक्स होता है, सिन टैक्स उसको बोलते हैं। तो ये सब आपके डायरेक्ट टैक्सेस में आते हैं। ठीक है, और इनडायरेक्ट टैक्सेस में कौन कौन से आएंगे? जैसे आपका सर्विस टैक्स, Service tax, value added tax, central excise duty, ठीक है, और आपकी सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स, ठीक है, जितनी भी कस्टम ड्यूटीज़ होती है, और आपका जीएसटी भी इनडायरेक्ट टैक्स में आता है। ये चीज़ याद रखनी है। तो प्रॉपर्टी टैक्स किस में आता है? डायरेक्ट टैक्स में। ए ऑप्शन इसका राइट आंसर है। कौन कंट्रोल करता है direct taxes? CBDT, central board of direct taxes. Next question देखते हैं, who collects direct taxes. यहाँ पे मैंने आपको डायरेक्ट लिखा है कि डायरेक्ट टैक्सेस कौन कलेक्ट करता है, तो वो करता है सीबीडीटी। और इनडायरेक्ट टैक्स कौन कैलकुलेट करेक्ट कलेक्ट करता है? वो आपका CBIC, central board of indirect taxes and customs, ठीक है, ये चीज़ याद रखनी है, इनडायरेक्ट टैक्सेस। आरबीआई कभी भी डायरेक्ट टैक्स जो है टैक्सेस कलेक्ट नहीं करता, ठीक है, और ये अकॉर्डिंग टू फिस्कल पॉलिसी के अंतर्गत आते हैं, ठीक है, फिस्कल पॉलिसी के अंतर्गत ये मॉनेटरी पॉलिसी संभालता है, ठीक है, मॉनेटरी पॉलिसी, ये चीज़ याद रखनी है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is planned expenditure. अभी मैंने आपको रिवेन्यू के टैक्सेस बताए थे, जैसे डायरेक्ट टैक्स या इनडायरेक्ट टैक्स। अब यहाँ पर एक्सपेंडिचर की बात आ रही है कि कितना कहाँ पर आप एक्सपेंड कर सकते हैं। एक होता है प्लान्ड, एक होता है अनप्लान्ड। प्लान्ड वो होंगे जो आपके फाइव ईयर प्लान में मेंशन किए जाएंगे, और अनप्लान्ड होंगे वो जो आपके फाइव ईयर प्लान में मेंशन नहीं किए जाएंगे, ठीक है। तो देखिए जो प्लान्ड होते हैं वो आपके बजट के अकॉर्डिंग जितने भी एक्सपेंडिचर होते हैं, चाहे वो रेलवे सेक्टर हो, चाहे वो पब्लिक सेक्टर हो, चाहे वो रोड्स एंड हाईवेज़ हो, चाहे वो एजुकेशन सेक्टर हो, चाहे वो हेल्थ सेक्टर हो, चाहे वो पावर प्लांट हो, कोई भी, वो आपके सारे के सारे प्लान्ड उसमें आते हैं, यानी कि प्लान किया जाता है पहले इन पे खर्च करने से पहले। और जो नॉन प्लान्ड होते हैं वो आते हैं आपके डिफेंस में, जितनी भी सैलरीज होती है वो घटती रहती है, पेंशन बढ़ती रहती है, घटती बढ़ती रहती है, मतलब बोनस हो गए जितने भी, ठीक है, ई एम आईज़ होगी जितनी भी, वो ई एम आईज़ भी घटती बढ़ती रहती है, सब्सिडीज़ भी जितनी वो होती है वो भी घटती रहती है, बढ़ती रहती है, ठीक है। जैसे सब्सिडी सब्सिडीज सिलेंडर पे मिल जाती है या फिर डीजल या फर्टिलाइज़र्स पे मिल जाती है, तो वह सारा सारी की सारी जो है आपकी घटती बढ़ती रहती है। और जितनी भी आपकी वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ की जो ई एम आईज़ हैं जो सरकार को चुकानी पड़ती है, तो वो भी उसमें घटती बढ़ती रहती है, तो वो भी नॉन प्लान्ड एक्सपेंडिचर है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखनी है। तो which of the following is planned expenditure, इनमें से कौन सा प्लान्ड एक्सपेंडिचर है? तो देखिए डिफेंस सैलरीज बोनस जो है ये आपके नॉन प्लान्ड है, ये मैंने बताया ना कि डिफेंस के ऊपर कितना भी अभी प्लान नहीं किया जाता कि कितने हम इस पर एक्सपेंड कर सकें, ठीक है। लेकिन जो पब्लिक सेक्टर वर्किंग अंडरटेकिंग्स होती है, चाहे वो रेलवे से रिलेटेड हो, चाहे वो रोड से रिलेटेड हो, चाहे वो एजुकेशन से रिलेटेड हो, चाहे वो हेल्थ से रिलेटेड हो, चाहे वो पावर प्लांट से रिलेटेड हो, तो वो सारे के सारे पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स हैं, ठीक है। तो वो प्लान्ड एक्सपेंडिचर में आती है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखनी है, ए ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is a sector of social infrastructure. इनमें से कौन सा सेक्टर है सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर में आने वाला? तो देखिए जो रोड हो गया, रेलवे हो गया और पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स होगी, वो आपके किस में आते हैं? वो आपके इकोनॉमिकली इंफ्रास्ट्रक्चर में आते हैं, ठीक है, इकोनॉमिकली इंफ्रास्ट्रक्चर में। जो एजुकेशन जो है वो प्लान्ड एक्सपेंडिचर में तो आती है, लेकिन उससे कोई फ़ायदा नहीं होता गवर्नमेंट को, क्योंकि उसमें लोगों से पैसा नहीं लिया जाता ना, फीस नहीं ली जाती। तो एजुकेशन और हेल्थ सेक्टर जो है आपके, वो आपके सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर में आते हैं, सामाजिक काम में आते हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। जिसमें आप सोच लीजिए कि, कि आपसे पैसा नहीं लिया जाता, हेल्थ से रिलेटेड आपसे पैसा नहीं लिया जाता, एजुकेशन से रिलेटेड आपसे पैसा नहीं लिया जाता, ठीक है, तो वो आपके किस में आ जाएंगे? आपके सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर में आते हैं वो आपके, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following has more percentage of share in GDP. GDP में सबसे ज़्यादा किसका परसेंटेज है? तो देखिए जीडी जीडीपी में तीन सेक्टर आते हैं। सबसे पहले primary sector, secondary sector, tertiary sector. Primary sector में आपका एग्रीकल्चर आता है, सेकेंडरी सेक्टर में आपकी जितनी भी इंडस्ट्रीज आती है उनकी मैन्युफैक्चरिंग आती है, ठीक है, और आपका जितना भी टर्शरी सेक्टर है वो उसमें ट्रांसपोर्ट आ जाता है, बिजनेस आ जाता है और इंश्योरेंस आ जाता है, ठीक है। तो देखिए जो टर्शरी सेक्टर है उसमें जो है कम लोग काम करते हैं, लेकिन मुनाफा सबसे ज़्यादा होता है। सेकेंडरी सेक्टर में टर्शरी सेक्टर से थोड़ा ज़्यादा लोग काम करते हैं और मुनाफा टर्शरी सेक्टर से कम होता है। प्राइमरी सेक्टर यानी कि एग्रीकल्चर में ज़्यादा लोग काम करते हैं, लेकिन मुनाफा सबसे कम होता है। तो सबसे ज़्यादा परसेंटेज किस में हुई? जीडीपी की शेयर में, ए ऑप्शन की, यानी कि टर्शरी सर्विस की, यानी कि ट्रांसपोर्ट की, इंश्योरेंस की, बिजनेस की, ठीक है। तो ये चीज़ आप याद रखनी है, ए ऑप्शन इसका राइट आंसर है। मोर जीडीपी ग्रोथ पूछी है ना यहाँ पे, मोर जीडीपी ग्रोथ जो है आपके टर्शरी सर्विस की होती है, ठीक है। तो ये आज के क्वेश्चंस थे, मैंने आपसे क्वेश्चन ही पूछा है एनएसएसओ, एनएसएसओ क्या काम करता है? क्या वो इनकम जो है कैलकुलेट करने का काम करता है, नेशनल इनकम को कैलकुलेट करने का काम करता है, क्या कुछ और करता है? तो इसका आंसर आप मुझे देंगे कमेंट सेक्शन में। तो आज की वीडियो में यही क्वेश्चन थे। तो कल फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।